Hello friends, welcome to IITCA super trick series. आज हम इस सीरीज में एक नया ट्रिक लेके आए हैं कि कैसे हम सेलेक्टिव जो है वो क्लियर करें सेल से, कि हमको Format हटाना है या हमको Comments हटाने हैं या हमको Hyperlink हटाना है या पूरा का पूरा Content ही हटाना है। जनरली क्या होता है कि हम कुछ भी लिखते हैं ऐसे ही और इसको अगर हम डिलीट कर देते हैं तो मान लीजिए इसको बोल्ड भी कर दिया या इसको साथ में हमने इटैलिक भी कर दिया, लेकिन हम जैसे ही डिलीट करते हैं तो वो पूरा का पूरा Content के साथ फॉर्मेट्स भी क्लियर हो जाते हैं और सब कुछ क्लियर हो जाता है। तो आज इस वीडियो में हम देखते हैं कि कैसे हम क्लियर करेंगे with the help of commands की सेलेक्टिव अगर हमको क्लियरिंग करनी है तो। तो ये देखिए, अंडरस्टैंड सेलेक्टिव क्लियरिंग, हम क्या करते हैं, कुछ सैंपल ले लेते हैं, डिफरेंट डिफरेंट कंटेंट्स ले लेते हैं सेल में। जैसे कि फॉर एग्जांपल इसमें मैंने टेक्स्ट लिया हुआ सिंपल सा और उसको बोल्ड किया हुआ और इटैलिक भी किया हुआ है। इसके अंदर उसको Hyperlink दिया हुआ है और इसके अंदर मैंने जो है वो Comments दिया हुआ है। अगर हमको ये हटाना हो सेलेक्टिव क्लियरिंग से तो हम कैसे हटाएंगे, तो उसके लिए Excel ने एक क्लियर ऑप्शन दी हुई है होम रिबन के अंदर, जिसके के अंदर हमको सब चीजें जो है वो मिल जाएंगी, जो जो चीजें हमको करनी है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं फॉर्मेट्स की। अगर मेरे को मान लो फॉर्मेट्स हटाने हैं सेल में से, लेकिन सेल के कंटेंट्स रखने हैं, तो वो इस तरह से आ जाएगा। अब अब अगर मेरे को सपोज इसका Content भी हटाना है तो मैं इसका Content भी हटा सकता हूं, लेकिन अगर मैं इसमें से Content हटा दूंगा फिर भी Comments रह जाएंगे। तो अब ये Comments कैसे हटाएंगे, आइदर तो आप किसी और सेल को इस पे लाके कॉपी कर दीजिए एंड यहां पे पेस्ट कर दीजिए तो वो Comments हट जाएगा। ये तो एक तरीका हुआ। लेकिन आप चाहते हैं कि कुछ कॉपी ना हो या कुछ इसके अंदर टेक्स्ट जो है वो लिखा रहे, सिर्फ Comments ही हट जाए, तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, दो तरीके से कर सकते हैं। एक तो आप क्लियर में जाके Comments जो कि हम कर रहे हैं, और दूसरा तरीका क्या है कि आप उस पर जैसे आपने Comments लगाया था वहां से जाके आप डिलीट कमेंट यहां से भी कर सकते हैं। तो जो चीज ऊपर आ रही है वो यहां से भी आप कर सकते हैं।
तो हमने देखा कि हमने Comments भी हटाए, हमने फॉर्मेट्स भी हटाए। अब बात करते हैं हम Hyperlink की, कि Hyperlink कैसे हटाना है। सेम वही प्रोसीजर, क्लियर में जाइए और यहाँ सबसे इसमें आ रहा है क्लियर हाइपरलिंक्स। अब Hyperlink नहीं है, लेकिन ब्लू कलर जो भी उसका टेक्स्ट था वो रहेगा। तो इसके लिए हम चाहें तो क्लियर फॉर्मेट्स भी कर सकते हैं, या फिर हम ऐसे भी कर सकते हैं कि ये जो Hyperlink है अगर हमको यही हटाना है तो हम सीधा ही हटा सकते हैं। ये देखिए, तो दो चीजें हैं। एक चीज मैंने क्या बताई कि क्लियर Hyperlink कर दीजिए, वो उसका यू आर एल या जो भी उसके अंदर लिंक दिया होगा, not U R L, जो भी Hyperlink दिया होगा वो हट जाएगा, लेकिन टेक्स्ट का फॉर्मेट वही रहेगा। लेकिन अगर मेरे को टेक्स्ट का फॉर्मेट भी हटाना है, Hyperlink भी हटाना है, तो मैं इस कमांड का यूज करूंगा। तो इस कमांड को करते ही वो रिमूव हो जाएगा। तो होप ये ट्रिक आपको अच्छी लगी होगी, इसको प्रैक्टिस जरूर कीजिएगा और हमें बताते रहिएगा, मोटिवेट करते रहिएगा कि कैसे आपको ये सुपर ट्रिक सीरीज लग रही है। अपने Comments जरूर दीजिएगा, हमें इंतजार रहेगा। तो मिलते हैं किसी और ट्रिक में, किसी और वंडरफुल मैजिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।